Friends, welcome back AAHIL TECH YouTube channel. Friends, अगर आप भी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के हैं कस्टमर तो आपके लिए है एक गुड न्यूज़। यहाँ India post payment bank IPPB ने एक नया ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है Dakpay. जी हाँ गाइस, Dakpay एक यूपीआई ऐप है जो कि आप इसमें अपना एक अकाउंट क्रिएट करके, इसमें अगर आपका अकाउंट है तो आप अपने अकाउंट को लिंक करके जो है कि आप इसमें मल्टीपल अकाउंट्स को लिंक करके आप इंस्टेंट यूपीआई के द्वारा पैसे किसी को भी सेंड कर सकते हैं। मोबाइल नंबर के द्वारा, यूपीआई के द्वारा, अकाउंट के द्वारा आप किसी भी तरह से जो पैसे किसी को आप सेंड कर सकते हैं और रिक्वेस्ट मनी करके पैसे को रिसीव भी कर सकते हैं। आप क्यूआर कोड को स्कैन करके किसी भी मर्चेंट पे आप पे भी कर सकते हैं। इसमें जो है कि आपको यहाँ पे एक प्रोफाइल क्रिएट करना पड़ता है जो कि मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा फुल डिटेल्स कि कैसे आप इसमें जो है कि फर्स्ट टाइम रजिस्टर करेंगे और कैसे आप इसे यूज करेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो पे और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। सबसे पहले गाइस आप इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर दीजिए जिसका नाम है यहाँ पे Dakpay बाय IPPB। आपको इस एप्लीकेशन का लिंक मैं दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कहाँ आप खोजेंगे इसे, आप वहाँ क्लिक करके प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड कर लीजिए और इसे जो है कि यहाँ से ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इसका यूजर इंटरफेस देखने को आएगा। पेमेंट इंस्टेंटली एंड सिक्योरली यहाँ पे बता रहा है। यहाँ पे ट्रांसफर फंड आप कर सकते हैं, शॉपिंग एनी टाइम एनीवेयर कर सकते हैं और स्कैन एंड पे कर सकते हैं आप कभी भी क्यूआर कोड के द्वारा। नीचे जो एरो का ऑप्शन है आप उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। याद रहेगा इस आपके मोबाइल में वही सिम लगा होगा जिसमें आपका IPPB अकाउंट बैंक में आपका लिंक होगा मोबाइल नंबर, क्योंकि वो नंबर आपका ये वेरीफाई करेगा। वेरीफाई करने के लिए आपके उस सिम में पैसे होना चाहिए 2-3 रुपए एसएमएस चार्ज के लिए, ताकि ये सही से वेरीफाई कर पाए। जब आपका यहाँ पे वेरीफाई कर लेगा आपका मोबाइल नंबर, उसके बाद प्रोफाइल क्रिएशन का ऑप्शन आपको मिलता है। प्रोफाइल आपको क्रिएट करने के लिए सबसे पहले अपना फुल फर्स्ट नेम डालिए, नाम सही डालिएगा, लास्ट नेम यहाँ पे डालिए, ऑप्शनल है, आप चाहें तो यहाँ पे पूरा नाम डाल सकते हैं या फिर आप फर्स्ट नेम लास्ट नेम यहाँ पे डाल दीजिए। और एक ईमेल आईडी आप यहाँ पे डाल दीजिए, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल लीजिए, एजा आप जो है कि बैंक अकाउंट में जो आपने जो गवर्नमेंट आईडी दिया होगा उसी के हिसाब से डालेंगे तो बेहतर होगा, ठीक है गाइज। और यहाँ पे अपना जेंडर आप चूज कर लें, जो भी आपका जेंडर हो। आपका मोबाइल नंबर ये पहले से यहाँ पे फैच कर लेगा और यहाँ पे आपको 4 अंकों का एक बनाना है पासकोड। यहाँ पे फिर से आप एक 4 अंकों का पासकोड फिर से री एंटर कीजिए और I accept term and condition पे नीचे करके क्लिक, आप रजिस्टर का जो ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे, इस पे रजिस्टर के ऑप्शन पे आप यहाँ पे कर दीजिए क्लिक।
गाइस यहाँ पे सक्सेसफुल का एक मैसेज आएगा। इसके बाद आपको नीचे यहाँ पे एक ऑप्शन देगा primary UPI ID created successfully, do you want to link account. यहाँ पे अकाउंट लिंक करने के लिए बोल रहा है, तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू का जो ऑप्शन मिल रहा है इसके ऊपर आप कर दीजिए क्लिक। अब यहाँ पे गाइस क्या करना है, आपको अपना जो बैंक अकाउंट है लिंक करना है। कोई सा भी बैंक अकाउंट आप इसमें कर सकते हैं लिंक। ठीक है गाइस, जितना भी आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट लिख रहा है आप इसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर ऊपर आप यहाँ पे पहला दो फर्स्ट लेटर यहाँ पे डाल के सर्च कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे मैं एक अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। इसमें एक बैंक अकाउंट यहाँ पे लिंक कर दिया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। अब यहाँ कुछ ऐसा यूजर इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको ऊपर आपका यूपीआई आईडी आपका हो जाता है, आपका मोबाइल नंबर ही होगा, उसके आगे एट द रेट यहाँ पे पोस्ट बैंक का मैसेज यहाँ पे आपको लिखा हुआ आएगा। ठीक है गाइस, यही आपका यूपीआई आईडी होगा, आपका डिफॉल्ट अकाउंट होगा। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं आप, अब आप इसको यूज करने के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पे देख सकते हैं पे या ट्रांसफर, यानी कि आप मर्चेंट पे क्यूआर कोड स्कैन करके पे कर सकते हैं पैसे को, या फिर आप किसी को जो है कि पैसे भेज सकते हैं। उसके लिए आप यूपीआई आईडी के द्वारा या अकाउंट के द्वारा भी पैसे को सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या फिर कॉन्टैक्ट केवल मोबाइल नंबर के द्वारा भी आप यहाँ पे पैसे को भेज सकते हैं। इसके लिए गाइस यहाँ पे जो भी डिटेल्स है यहाँ पे डाल देंगे हम, या फिर सेंड टू अकाउंट आईएफएससी पे क्लिक करके हम अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे डाल के, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं अकाउंट नंबर यहाँ पे डालना है, नीचे अकाउंट नंबर फिर एक बार री एंटर कर दीजिए, आईएफएससी कोड डाल के यहाँ पे हम भेज सकते हैं पैसे को, या फिर हम चाहें तो यूपीआई आईडी के द्वारा यहाँ पे हम पैसे को भेज सकते हैं किसी को, या फिर आप यहाँ पे कर सकते हैं। कलेक्ट का ऑप्शन आपको मिल रहा है, यहाँ पे आप पैसे को रिक्वेस्ट कर सकते हैं किसी से, आप यूपीआई के आईडी के द्वारा यहाँ पे रिक्वेस्ट करके फंड रिक्वेस्ट कर सकते हैं। ये सब गाइस आपको ऑप्शन इसमें मिल जाता है। नीचे आपको अकाउंट्स का ऑप्शन मिलता है, जो कि आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं। ये अकाउंट का जो ऑप्शन आपको मिल रहा है, इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपने जितने भी अकाउंट यहाँ पे लिंक किए होंगे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये जो प्लस का ऑप्शन आपको मिल रहा है, इसके ऊपर क्लिक करके आप और अकाउंट यहाँ पे लिंक कर सकते हैं, मल्टीपल अकाउंट आप यहाँ पे लिंक कर सकते हैं। स्कैन और पे का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। आप यहाँ स्कैन करके पैसे को यहाँ से जो है कि भेज सकते हैं किसी को, और आप जो है कि आप पैसे कहीं से किसी दुकान पे आप यहाँ पे आप पे कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस गाइस आपको नीचे ऑप्शन मिलता है ट्रांजैक्शन हिस्ट्री का, तो आप ट्रांजैक्शन हिस्ट्री पे क्लिक करके अपनी हिस्ट्री को यहाँ से चेक कर सकते हैं। जो ट्रांजैक्शन आपने किए होंगे सब आपको डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर आपको किसी को यूपीआई आईडी शेयर करना है तो आप क्या करेंगे, आपको क्या करना है, यहाँ जो आपको कॉपी का ऑप्शन मिल रहा है इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका यूपीआई आईडी जो है कॉपी हो जाएगा और आप किसी को भी सेंड कर सकते हैं और बोलिए उस पर पैसे आपको भेज देने के लिए। उस पर पैसा भेजेगा तो जो भी आपने यहाँ बैंक अकाउंट लिंक किए हैं आप, उसमें ये पैसा चला जाएगा, आपका क्रेडिट हो जाएगा। इस तरह से जो है कि आप आईपीपीबी का जो यहाँ पे Dakpay app है इसे आप यूज कर सकते हैं और ऐसे आप जो है कि इसको रजिस्टर कर सकते हैं। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। जय दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।